Hello friends, welcome back to my YouTube channel my care about mamma and baby. तो मेरे पास जो रिक्वेस्ट आई है, जो कमेंट आया है कि baby girl का जेनिटल एरिया क्लोज़ हो गया है तो उसे हम कैसे ओपन कर सकते हैं। तो ये मैं आपको कुछ घर की ऐसी ट्रिक्स बताती हूँ जिसे आप कर सकते हैं। अगर आपसे नहीं होता है तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप डॉक्टर के पास जाएँ। वैसे आप इनको ट्राई करिएगा, इनसे हो जाता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती, इनसे हो जाता है। और ऐसा नहीं कि अगर एक बार आपने ओपन कर लिया तो दोबारा ये क्लोज़ नहीं हो सकता, ये दोबारा भी क्लोज़ हो सकता है। इसलिए आपको इसकी परमानेंटली देखभाल करनी है, आपको इसकी केयर करनी है, साफ़ सफाई करनी है। ये अनहाइजीनिक या कुछ हार्मोनल डिस्चार्ज की वजह से जो वाइट डिस्चार्ज होते हैं वो यहाँ पे जम जाता है। ये बिल्कुल हमारे लिप की तरह शेप उसका होता है, यहाँ पे ये जम जाता है, इस वजह से ये आपस में चिपक जाते हैं और ये क्लोज हो जाता है। जैसे बेबी बॉय में आगे यहाँ पे हम वाइट कलर का वो गंदगी जमी होती है उसको साफ़ करते हैं खोल के, वैसे ही ये baby girl के भी baby girl के भी जेनिटल एरिया में ये गंदगी जम जाती है, जिसे हमें साफ़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज मैं बताती हूँ कि ये आपको कैसे करना है और इससे क्या-क्या दिक्कत हो सकती है। पहले तो आपके baby girl का पहले तो आपके baby girl का जेनिटल एरिया आपको डेली चेक करना है। डेली मतलब रूटीन बना लीजिए कि इसे आपको चेक करना ही करना है, नहलाते टाइम, मालिश करते टाइम या कभी भी आपको इसे डेली चेक करना है। आपको इसकी डेली साफ़ सफाई करनी है अच्छे से, किसी ऐसे साबुन से जो केमिकल फ्री हो, जेंटल सोप जो होते हैं जो केमिकल फ्री हो या बेबी सोप, इसको आपको डेली क्लीन करना है, डेली साफ़ करना है। और ये ध्यान रखिए कि उसका यूरिन पास हो रहा है अच्छे से या नहीं। अगर नहीं पास हो रहा है तो ये हाई अलर्ट सिचुएशन हो जाएगी, इसमें आपको डॉक्टर को दिखाना ही पड़ेगा। अगर यूरिन पास हो रहा है तो उससे पेन हो रहा है या नहीं, क्योंकि अगर यूरिन पास नहीं होगा तो फिर काफ़ी प्रेशर पड़ेगा उसके ऊपर और बच्चे के लिए ये काफ़ी पेनफुल होगा और पेरेंट्स के लिए भी काफ़ी पेनफुल होगा। इसलिए आपको इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि ये आपके लिए और आपके बेबी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उस जगह की, उस पार्ट की सफाई कर रहे हैं अच्छे से या नहीं, क्योंकि बच्चे को तो कुछ पता नहीं होता कि मेरे साथ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, मदर को इसका ख़ास ख्याल रखना होता है। तो इसलिए आपको उस पार्ट की रेगुलर सफाई करनी है और बहुत अच्छे से। तो इसके लिए मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपको करना क्या है। अगर ये बंद हो गया है, ठीक है, अगर ये आपस में चिपक गया है तो आपको क्या करना है, आपको इसे पहले तो गर्म पानी से, बहुत हल्के गुनगुने पानी से, ज़्यादा नहीं, हल्के गुनगुने पानी में कॉटन डिप करके और इसको धुलना है, साफ़ करना है, ठीक है। इसको साफ़ करेंगे तो जब गुनगुने पानी से साफ़ करेंगे तो ये मुलायम हो जाएगी स्किन। अगर आपके बेबी की दो चार दस दिन, हफ़्ते दस दिन में बंद हुआ है तो मैं बता रही हूँ, आप इसको ट्राई करके देखिएगा। ये हल्के गुनगुने पानी से कॉटन की मदद से भिगा के इसको आप सेंक लगाइए तो ये मुलायम हो जाएगी यहाँ की स्किन। उसके बाद से आपको सेंक लगाते टाइम भी यहाँ पे हल्का प्रेशर देना है, हल्का क्या थोड़ा सा ज़ोर से, इतना भी नहीं कि हाँ मैं एक ही दिन में फाड़ दूँगी ना, ऐसे नहीं। इसको हल्का प्रेशर देना है, थोड़ा यूँ प्रेशर दे के ऐसे साफ करना है, ऐसे। ये लिप शेप का होता है ना, तो इसे प्रेशर दे के ऐसे साफ करना है, ऐसे। तो ये एक ही दिन में नहीं होगा, ये आपको दो तीन चार दिन या हफ्ते में आसानी से खुल जाएगा, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कोई दिक्कत नहीं है। आपको इसको खोलना है और फिर उसके बाद से आपको कोई जेंटल क्रीम, जो बेबी क्रीम होती है या ऑयल ले लीजिए, जैतून का तेल, उससे आप मालिश करिए इस पर। इसको ऐसे क्रीम लगा के इसको, या वैसलीन पेट्रोलियम जेली जो होती है उससे लगा के और उसको आप प्रेशर दे के, बहुत ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा क्योंकि बच्चा है, ये पेनफुल प्रोसेस होती है और आपके बच्चे को काफ़ी पेन हो सकता है, तो इसलिए आप प्रेशर दे के इस तरह से इसको क्लीन करिए और खोलने की कोशिश कीजिए जिससे कि ये खुल जाए। लेकिन ये आप डेली का रूटीन बना लीजिए, भले ही क्लोज़ है या नहीं है या एक बार खुल चुका है। अगर ये एक बार खुल चुका है तो ये दोबारा भी बंद होने की संभावना है, ऐसा नहीं कि ये दोबारा बंद नहीं होगा। इसलिए आपको डेली इसका ध्यान देना है, चेक करना है और इसकी साफ़ सफाई बराबर करनी है। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि आप कुछ बूंदें तेल की, जैतून के तेल की, नाभि के पास डाल के मसाज, यूँ सर्कुलर मोशन में मसाज कीजिए, इससे भी पॉसिबिलिटी होती है खुलने की। और कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको आपके बच्चे की डाइट में शामिल करनी है। अगर बहुत छोटा बच्चा है तो आप क्या ही देंगे उसको, लेकिन अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है तो उसको अदरक, जायफल, ये सारी चीज़ें, हल्दी, ये सारी चीज़ें आप उसकी डाइट में शामिल कीजिए, उससे भी ये खुल सकता है। ये ऐसा सेंसिटिव एरिया होता है कि हम इस पर ज़्यादा जोर नहीं दे सकते हैं, लेकिन हाँ फिर भी हमें इसे पुश करना पड़ेगा, हमें इस पर जोर लगाना पड़ेगा। अब इतना जोर नहीं, आपका बच्चा जितना सह सके, जितने में उसको ज़्यादा पेन ना, पेन तो होगा, ये तो कंफर्म है कि पेन होगा, लेकिन जितने में उसको ज़्यादा पेन ना हो, आप ऐसा करिए कि हाँ वो सह सके उस चीज़ को। रोएगा तो बच्चा है ही, तो आपको उसको यूँ प्रेशर दे के करना है। ओके, अगर ये खुल गया ओपन हो गया। तो आपको इसकी सफ़ाई कैसे करनी है? इसकी सफ़ाई यूँ यूँ करके वाइट डिस्चार्ज जो होता है ना, उसको आपको क्लीन करना है। और जो जहाँ से वो टॉयलेट करती है, जो छोटा सा अंदर का पार्ट होता है, वो भी अपनी ये ये जो फिंगर होती है ना, इससे इससे आपको साफ़ करना है, लिटिल फिंगर से। लेकिन याद रखिए कि आपके नेल्स कटे हुए हों। और ये सारी प्रोसेस करने से पहले आपको अपने हाथ बहुत अच्छे से क्लीन कर लेने हैं, बहुत ही अच्छे से। भले आप इसे डेटॉल से वॉश कर लीजिए, किसी साबुन सोप से वॉश कर लीजिए या फिर सैनिटाइज़ कर लीजिए, लेकिन बहुत अच्छे से क्लीन करिए अपना हाथ, क्योंकि हाइजीन इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ऐसी, ये ऐसी सेंसिटिव जगह होती है जहाँ पे अगर थोड़ी सी गंदी पैंटी पहन ली या कुछ पहन लिया तो यहाँ पे रैशेज़ वगैरह हो सकते हैं या इन्फेक्शन हो सकता है, जो कि हमें बिल्कुल भी नहीं होने देना है। हमें अपने बेबी का ख्याल खुद रखना है। और एक बात कि आपको उसे टाइट डायपर, टाइट पैंटीज़ या टाइट कपड़े नहीं पहनाने हैं। इस चीज़ का आप उसको ख़ास ध्यान रखिए कि आप उसको टाइट पैंटी, टाइट डायपर कुछ मत पहने। और हम ऐसे करके कमर पे लेते हैं ना बच्चों को, वो चीज़ भी हमें नहीं करनी है। हमें उसको कमर पे ऐसे करके टांग के नहीं रखना, लेफ्ट करके, क्योंकि उससे क्या होता है, उससे उस जेनिटल एरिया पे प्रेशर पड़ता है और वो प्रेशर की वजह से आपस में चिपक जाते हैं, जो कि हमें नहीं करना है। इस चीज़ का भी हमें ख़ास ख्याल रखना है। जैसे हम देखते हैं गाँवों में औरतें यूँ साइड में बच्चे को लटका लिए, हाथ में सामान लेके मार्केट चली गई, वो चीज़ें नहीं करनी हमें बच्चे के साथ। हमें बच्चे को साइड में लेफ्ट करके इस तरह से टांग के नहीं रखना है। नेक्स्ट जो है वो मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपसे तीन दिन चार दिन हफ्ते में नहीं हो रहा है तो आप इसे डॉक्टर के पास ज़रूर ले जाएं, क्योंकि फिर हो सकता है कि वो कोई ऑइंटमेंट दे तो उससे भी खुल सकता है। डॉक्टर खुद भी प्रेशर दे के खोल सकते हैं या आपको कोई क्रीम वगैरह देंगे जिससे वो खुल सकता है। इसमें मेन होता है कि आपको कुछ स्टिकी चीज़, चिकनी चीज़ ऐसी लगानी है जिससे वो खुल सके, चिकना हो जाए और वो ओपन हो सके। तो कोई ज़रूरी नहीं कि डॉक्टर सर्जरी ही करेंगे, इसमें घबराने की ऐसी कोई बात नहीं है कि डॉक्टर सर्जरी करेंगे, लेकिन आप एक दिन में कम से कम दो तीन बार कोशिश कीजिए गर्म पानी की, कॉटन से गर्म पानी की सेंक दीजिए और उसके बाद इसे हल्का प्रेशर देके, हल्का थोड़ा बहुत प्रेशर जितना आपका बच्चा सह सके प्रेशर देके, लेकिन नेल्स कटे होने चाहिए, आपका हाथ क्लीन होना चाहिए, बिल्कुल भी इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव एरिया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो please like, share and subscribe. और अगर मुझसे कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए, मैं आपके हर क्वेश्चन का आंसर दूंगी और आपकी प्रॉब्लम्स पे वीडियो बनाऊंगी। तो please like, share and subscribe my YouTube channel.
तो सो गाइज़ अगर ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाती है तो प्लीज़ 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 मुझे बताइएगा कि ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई, क्या हुआ, कैसे हुई। तो मुझे बहुत खुशी होगी इस बात पे कि मेरी बताई हुई चीज़ों से, मेरी वजह से किसी की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई और मैं किसी के काम आई। मेरा यही एक मकसद है कि मैं किसी की हेल्प करूँ, मैं किसी के काम आऊँ, ख़ास तौर पे बच्चों के। तो आपको अगर पसंद आती है वीडियो तो please like, share and subscribe my channel, YouTube channel.